इसको लेके यह सम्हामला वेक्ट की जा रही थी इसको जन्दी सरकार लागू करे लिए इसको लेके हम लोगों ने अब्रिहत तैयारिया की थी पहले से और हमारे जितने भी फील्ड के अजितारी हैं उनको इस संबन्द में सेंसिटाइज कर दिया गया था और उनकी लगातार सब्सक्राइज करना चाहूंगा कि एक ऐसी एक एक ऐसा रूल है जिसके साथ किसी के साथ कोई नागरिक्ता किसी की जानी नहीं एक एक एनेबिलिंग प्रोविजन है जिससे कि किसी को नागरिक्ता दी जाएगी और वो ऐसे लोगों की जो हमारे प्रोसी देशों से धार्मिक कारणों से परेशान होके यहां आएं उनकी संख्या भी बहुत कम है और इसका व्यापक असर भी दिख रहा है सभी धार्मिक नेताओं ने इस समय में अपनी पॉजिटिव टिपनी दी है और हम लोग लगातार एतियाद बरत रहे हैं और जहां तक कानूंगे उस्था बनाए रखने का प्रश्ण है इसके लिए हम लोग उने 179 कंपणी पीए सी हंड़ेड कंपणी हमें मिली हुई है चुनाओ के अन्य जो तैयारियां एक संवेदंशील प्रकरण को डील करने की होती है वो चीजे हो रही है सेक्टर स्कीम के अतहस सभी लोग लगातार बहुंचील है अभी तक कहीं से कोई अपरियग रखना की सुचना नहीं है और मुझे पुरा विश्वास है कि हमारी जो सशक्त एक ट यहां किसी भी तरह की कानून दुरस्ता उस पर नहीं होने जाएगा ऐसे अस्थान जहां पहले दिखते हुई थी या कुछ जो संवेदंशील अस्थान हम लोग ने चिन्मीत किये हैं या कुछ संवेदंशील और इस तरह के उपद्रवी तक्तों के पहचान भी हम लोग ने तो हम उस पर कठोर कारवाई करेंगे चाथा साथ ही हमारे मुख्याले चाथा सभी फील्ड लेवल पर सोचल मीडिया की मॉनिटरिंग भी राउंड अग्लॉक की जा रहे हैं चब्ल घंटे हमारे अधिकारी चीजों को देख रहे हैं डीजीपी मुख्याले अस्तर से भी ज है तुत में चीजों को महीं कर किया जारा